नमस्कार प्यारे साथियों, can you see and hear me properly? Confirm कीजिए, ऑडियो विजुअल सब कुछ बराबर है या नहीं, कंफर्म कीजिए। नमस्कार, स्वागतम, आप सभी का हार्दिक स्वागत है सेशन नंबर 22 UPSC IAS mission 2021 की हमारी science and technology की 22वीं कक्षा में। प्यारे दोस्तों, अनअकैडमी जिंदाबाद के नारे के साथ हम शुरू कर रहे हैं हमारी ट्वेंटी सेकेंड क्लास। सभी बच्चों को बराबर दिख रहा है, I hope audio visual एकदम क्लियर है। कम वन कम ऑल, सब फटाफट आ जाएं, हमारी Biotechnology की क्लास शुरू हो गई है। बहुत कुछ हमने पढ़ा है, बहुत कुछ आगे अभी पढ़ना बाकी है। शुरू करते हैं आज का काम। साइंस और टेक्नोलॉजी के मेरे कोर्स में लगातार मैं सिलेबस आपके साथ कवर करता चला जा रहा हूं। प्यारे दोस्तों, ये रहा हमारा पूरा पूरा सिलेबस। याद रखिएगा, अभी तक हमने जितने भी कॉन्सेप्ट्स कवर किए हैं वो इसी सिलेबस के अलग-अलग पोर्शन से हैं। उसके अलावा हमने स्पेस पूरा का पूरा कवर कर लिया है, उसके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके हैं और Biotechnology अभी चल रहा है। हमारा कोर्स अभी कई महीने चलेगा, bit by bit, piece by piece पूरा का पूरा हम कवर कर लेंगे। तो ठोको ताली, बोलो Sandeep Sir जिंदाबाद, और कॉन्फिडेंटली बोलो कि yes sir, we are learning science and technology with full confidence. ये अभी तक की 21 क्लासेस हैं और आज है हमारी 22वीं क्लास। अभी तक के सारे सारे सेशंस प्लेलिस्ट में उपलब्ध हैं। तो हमारे इस प्यारे से चैनल पर आपको 3 प्लेलिस्ट मिलेंगी मेरी, S N T UPSC IAS mission 2021 की 21 क्लासेस का, आज की 22 पे जुड़ जाएगी। इसके पहले मैंने एच प्रोग्राम लिया था, उसमें 50 क्लासेस ली थी, वो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और मेरी इकोनॉमी की जो अलग क्लास चल रही है दोस्तों, उसमें 6 क्लासेस हो चुकी हैं। इस सप्ताह में क्लास 7 और 8 लूंगा, इकोनॉमी क्रैकर, उसकी प्लेलिस्ट अलग मिल जाएगी। सारे सेशन देखते चलें तो आपको आगे की चीजें बहुत जल्दी जल्दी समझ में आएंगी। सब बच्चों को क्लियर होता जा रहा है, कॉन्फिडेंट हैं, पॉजिटिव हैं, पढ़ने में मजा आ रहा है। गुड आफ्टरनून, नमस्कार। कल्याणी गुप्ता ने लिखा all clear, S M sir 10 है, वो एस एम 10 नहीं है। हमारा अनअकैडमी प्लस का कोड है S M sir 10, S M S I R one zero. कृपया ये ध्यान रखिएगा, आप जब भी प्लस पे सब्सक्रिप्शन लें S M S I R one zero लगाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। गुड आफ्टरनून, नमस्कार, welcome. बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बहुत मजा आएगा आज के सेशन में आपको। याद रखिए, अगले 2 दिन का मैं आपको एजेंडा बता दूं। कल यानी कि शुक्रवार इकोनॉमी क्रैकर 7 है, शनिवार इकोनॉमी क्रैकर 8 है। दोस्तों आपको याद होगा मैंने आपको इकोनॉमी क्रैकर 6 में बताया था भारत की सबसे बड़ी आर्थिक ताकत हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड। उसमें मैंने आपको replacement fertility rate, total fertility rate के बारे में बताया था। आज की बहुत बड़ी खबर आई है कि भारत के 5 राज्यों में आबादी घटना शुरू होने वाली है। याद कीजिएगा वो लेक्चर, टीएफआर और आरएफआर का कॉन्सेप्ट और आपको वो चीजें कनेक्टेड। साइंस और टेक्नोलॉजी के 21 और इकोनॉमी के पूरे 6 पीडीएफ डाउनलोड कर लिए। एक बार कंफर्म कर देना तो बाकी बच्चों को भी जरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि यस सर सब कुछ अवेलेबल है, पढ़ते जाना है, सीखते जाना है, आगे बढ़ते जाना है। अरे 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 सर आप फिर से प्रैक्टिस एमसीक्यू लिया है, तो भैया हम तो लाते ही रहते हैं, हंड्रेड्स ऑफ प्रैक्टिस एमसीक्यू का हमारा वादा है। ये रहा आज का पहला प्रैक्टिस एमसीक्यू जो कल की क्लास पे बेस्ड है। फटाफट मुझे एबीसीडी में से आंसर दो, क्वेश्चन पढ़ो और one A one B one C one D करके आंसर दो। वेटिंग फॉर योर आंसर। बहुत प्यारे क्वेश्चंस हैं। One A one B one C one D करके आपको आंसर देना है। क्वेश्चन पढ़िए, आंसर दीजिए, पूरे जोश के साथ कीजिए। क्लासेस आप अटेंड कर रहे हैं बच्चों, आंसर जरूर आएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। 5 स्टेट्स हैं बेटा, आज का टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ लो, पता चल जाएगा। वेरी गुड धवल जी, आपको पांचों मिल गए। सुषमा कुमारी को नहीं मिला, बड़े दुख की बात है। सुषमा जी की कोई मदद कर दीजिएगा अलग से। नीलाक्षी जी का आज बर्थडे है, बिल्कुल अभी देते हैं आपको बधाई, चिंता ही मत करो। अभी ये प्रश्न तो हल हो जाए एक बार। One A one B one C one D, one A one B one C one D, जल्दी उत्तर दो बेटा, वेटिंग फॉर योर आंसर्स। कल आपको रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्निक पढ़ा दी थी हमने। शांति से सोच समझ के देना, शांति से सोच समझ के आंसर देना। अब आप में से बहुत सारे बच्चों ने, किसी ने बी दिया है, किसी ने सी आंसर दिया है, किसी ने डी दिया है, अच्छी बात है। अब मैं आपको थोड़ा बता दूं, ये एक ट्रिक क्वेश्चन था, इसमें एक बात समझिएगा प्यारे दोस्तों। हमारा आंसर है बी। बी तो आप सभी ने दिया ही है, आपको पता ही है, बी तो आंसर है ही, लेकिन आप में से ज्यादातर ने डी दिया है। मैं आपको बता देता हूं वो गलत कहां जा रहा है, इसीलिए मैंने कहा था कि ये एक ट्रिक क्वेश्चन है, निराश मत होइएगा, समझ लीजिए गलती कहां हुई। देखिए ऑप्शन सी क्या कहता है, ऑप्शन सी कहता है we can use bacteria to work for mankind, यहां तक तो सब कुछ सही है। And generate new DNA sample, ये एम्बिगुअस सी बात हो गई, हम उनसे नए डीएनए बनवा सकते हैं, ये एम्बिगुअस बात हो गई। हम नए डीएनए नहीं बना रहे हैं, हम उनके डीएनए के अंदर अपना डीएनए फिक्स कर रहे हैं। ये नया डीएनए बनाने का काम नहीं है, वो एक बहुत ही ब्रॉड टर्म हो जाएगा, इसलिए वो पूरी तरह से सही नहीं कहा जा सकता।
अदरवाइज उसका पहला पार्ट एकदम सही है लेकिन दूसरे पार्ट में कंफ्यूजन है, तो मैं सी को सही नहीं मानते हुए करेक्ट आंसर बी मानूंगा। मैं जानता हूं दोस्तों आपको ये थोड़ा सा कठिन लगेगा क्वेश्चन, लेकिन भाई तभी मजा आएगा ना, डिफिकल्ट क्वेश्चंस करेंगे तभी। आपको लॉजिक समझ में आ गया? एक बार कंफर्म कीजिए कि यस सर लॉजिक अब क्लियर हो गया। और निराश नहीं होना है, जैसा मैंने कहा आंसर गलत हो गए कोई बात नहीं, it's perfectly fine, it's perfectly fine. तो प्यारे दोस्तों अब ऐसा है कि हमारी प्यारी प्यारी बिटिया नीलाक्षी का आज है जन्मदिन। अरे और कितनों का जन्मदिन है अभी एक बार एडवांस में बता दो यार, फिर चलती क्लास में बोलोगे तो वापस गाना गवाओगे मुझसे। तो भैया अब ऐसा है सभी बच्चों के लिए कंपलसरी है लिखना हैप्पी बर्थडे नीलाक्षी। और नीलाक्षी के लिए तो हम गीत गाएंगे, और ये गीत सभी बच्चों के लिए जिनका कल भी जन्मदिन था, आज भी है, कल भी होगा, एक साथ गा रहा हूं सबके लिए। बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुम जियो हजारों साल, ये हमारी है आरज़ू। अगला क्वेश्चन भी आ गया, हैप्पी बर्थडे टू यू, ओहो, हैप्पी बर्थडे टू यू, आहा, happy birthday to Nilakshi, happy birthday to you. चलो बेटा अगला सवाल हल कर लो फटाफट। क्वेश्चन नंबर टू तैयार है आपके लिए, फटाफट बताइए। अरे नीलाक्षी है, मीनाक्षी नहीं है, नाम तो सही लिखो। कमाल कर रहे हो, नाम ही बदल दिया तुमने लड़की का यार। बहुत महान आत्माएं जुड़ी हुई हैं हमारे साथ अनअकैडमी में, पूछो ही मत। नीलाक्षी है भैया, मीनाक्षी नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू बताएं दोस्तों, कल पढ़ाया था आपको अच्छे से, और बड़ा प्यारा सवाल है, और ये तो एग्जाम में आ गया समझ लो। क्या बात कर रहे हो सर? अरे हाँ सर, बताइए बताइए, वेट कर रहे हैं। Two A two B two C two D. हाँ पर ये नीलाक्षी जो है ना, ये है बहुत कंजूस नंबर एक की, गाना गवा लिया, केक वेक कुछ नहीं खिलाया इसने किसी को भी, तो ये तो बिल्कुल पतली गली से निकल गई बिना केक खिला। ठीक है भैया, अब जमाना ही खराब है, कोई क्या कर सकता है। क्वेश्चन नंबर टू बताइए दोस्तों, two A two B two C two D, क्या है सही उत्तर? So the correct answer for question two is of course A. ये एक बेहद खूबसूरत क्वेश्चन है, हमने आपको Vijay Pandey lab Stanford laboratory protein folding का पूरा कॉन्सेप्ट बताया है, आगे और डिटेल में बताएंगे, और इससे जुड़ी एक खबर भी आज लेकर आया हूं, आपको बहुत मजा आएगा। तो मुझे बहुत खुशी है आप में से कई लोगों का आंसर सही गया, कुछ लोगों का आंसर गलत गया है बिल्कुल भी। अब बेटा एक बार क्वेश्चन थ्री हो जाए, अभी बता देता हूं, अभी बता देता हूं बेटा, एक बार क्वेश्चन थ्री हो जाए फिर आता हूं कि ऑप्शन बी गलत क्यों है। बहुत अच्छी बात है कि आप पूछ रहे हैं, it's a very good thing. Question three का आंसर दो बेटा। आ, मेरी तरफ से ये बिल्कुल ठीक जा रहा है बेटा, अगर आपके यहाँ बफरिंग हो रही है, फैशन डिविया ने लिखा है बफरिंग, बेटा रिफ्रेश करो अपने एंड पर, एक बार रीसेट कर लो।
I am very sorry but मेरे एंड से एकदम स्मूथ जा रहा है, तो क्या बफरिंग हो रही है आपके साथ में? ऑडियो विजुअल में कोई दिक्कत है? मेरे यहाँ पूरा कंप्लीट ग्रीन सिग्नल चल रहा है, तो यार आपके एंड पे थोड़ा प्लीज चेक कर लो उसको। और क्वेश्चन थ्री का आंसर दो बेटा जल्दी से। उसके बाद क्वेश्चन टू पे जाके डाउट सॉल्व करना है मुझे। बिल्कुल आएंगे सौम्य रंजन साहू जी, बिल्कुल कवर करेंगे। The correct answer to question number three is A. मुझे बहुत खुशी है कि ये बहुत ही मूल सवाल है, लेकिन क्या होता है अगर आप दस लोगों से पूछेंगे ना तो लोगों को वैक्सीन और दवाई का अंतर ही नहीं पता। लोग ऐसे यूज करते हैं मानो दोनों एक ही चीज है। दोनों एक नहीं है भैया। दवाई केवल बीमारों को दी जाती है। दवाई कोई स्वस्थ आदमी को थोड़ी बोलोगे कि तू स्वस्थ है ये ले एंटीबायोटिक खा ले, ऐसा करोगे तो वो कूट देगा तुमको। तो आप दवाई केवल बीमार को दोगे, वैक्सीन आप स्वस्थ लोगों को दोगे कि ये वैक्सीन लगा ले भैया ताकि तेरे अंदर एंटीबॉडीज बन जाए कि बीमारी किसी दिन अगर आई तो तू सेफ रहेगा। ये फर्क मालूम है ना? चलिए, कितने लोगों के तीन में से तीन सही गए बताइए। अब यहां एक बहुत अच्छा सवाल पूछा हमारे साथी ने, वो बोलते हैं कि सर टू गलत क्यों है, बी गलत क्यों है। समझ लो बेटा अच्छे से, बहुत बारीक अंतर है इसलिए ध्यान से समझना। Working out, working fast to try out multiple drugs. दोस्तों, super computers primarily multiple drugs की टेस्टिंग के लिए नहीं बनाए जाते हैं, वो नेक्स्ट स्टेज होती है। प्राइमरीली वो प्रोटीन फोल्डिंग का पूरा स्ट्रक्चर देख रहे हैं कि कहां पे ड्रग लगाया जा सकता है। ड्रग की टेस्टिंग नहीं हो रही है, पहली चीज तो ये समझ में आया आपको। ये पार्ट तो सही है, ये तो जनरल है। ट्राइंग आउट मल्टीपल ड्रग्स नहीं हो रहा है। अभी तो ड्रग्स बने कहां हैं, अभी तो प्रोटीन फोल्डिंग करके उसके होल्स ढूंढे जा रहे हैं कि where a drug can be inserted potentially. Multiple drugs बने ही नहीं हैं तो उनकी टेस्टिंग सुपर कंप्यूटर करेगा क्या? I hope that is clear. तो मैंने जानबूझ के थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चंस बनाए ताकि आपको सोचने का मौका मिले, निराश नहीं होना है बेटा, पॉजिटिव रहो, सब ठीक होगा। अब आगे चलते हैं दोस्तों। मुझे बहुत खुशी है, कल मैंने आप सबको बताया था और बहुत बहुत सैकड़ों बच्चों ने एनरोल करा लिया है। संडे को हमारा अनअकैडमी पे स्पेशल क्लास फेस्टिवल है बेटा। संडे सुबह साढ़े आठ बजे से आपका समय मुझे चाहिए। ये हाथ हमको दे दे ठाकुर, ये चार घंटे हमको दे दे ठाकुर। साढ़े आठ से साढ़े दस आप मेरे साथ एंजॉय करें सेशन वन इकोनॉमी का। साढ़े ग्यारह से डेढ़ बजे एंजॉय करें सेशन टू, पूरी फ्री क्लास है। एनरोल करने के लिए अनअकैडमी प्लस पर मेरी प्रोफाइल पे जाके स्पेशल क्लास पे जाके एनरोल कर लो, फ्री एनरोलमेंट है। अभी के अभी कमिट करो कि संडे को एक एक बच्चा एक एक बच्ची आ रहे हैं, ये चार घंटे की इकोनॉमी की क्लास अटेंड करना है। और आनंद नहीं आया तो बोलना, ऐसा मजा दिलाऊंगा बेटा इन क्लासेस में, और इतने प्यारे प्यारे क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, इतनी अच्छी अच्छी बातें बताऊंगा। Four hours very well spent, बहुत सीख कर आप निकलोगे, आपको बहुत बहुत आनंद आएगा। फटाफट कंफर्म करो कि आपने एनरोल कर लिया है, और नहीं तो आज के आज आप करने वाले हैं। Thank you so much. शुरू हो गई ये क्लास Biotechnology जैव प्रौद्योगिकी पार्ट थ्री ऑफ फाइव।
सबसे पहले पार्ट टू का रिवीजन एक मिनट में कराऊंगा। हमने कल बात की थी कि कोरोना वायरस के चलते अब कम से कम लोगों को Biotechnology की वैल्यू बहुत अच्छे से समझ में आ गई। हम इस तरह के कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, ये टेन जीन्स है और थर्टी थाउजेंड बेस पेयर है, चार पाथवेज इसमें निकलते हैं। कल का पीडीएफ डाउनलोड कर लिया ना, उसमें जूम इन करके आप देखना, ये सब बहुत मजेदार चीजें हैं। मैं आज की आपको लेटेस्ट खबर भी अखबार की बताऊंगा इससे रिलेवेंट। फिर मैंने आपको रिकॉम्बिनेंट डीएनए बताया, इसमें हमने देखा कैसे हम बैक्टीरिया से काम करवा रहे हैं, कैसे इंडस्ट्रियल स्केल पर इंटरफेरॉन्स का जनरेशन हो रहा है, इंटरफेरॉन्स क्या होते हैं, किस किस तरीके से बन सकते हैं, जिसमें से ई कोलाई से बनवाना हमारे लिए सबसे फायदेमंद है, बहुत फास्ट होता है, कम कॉस्ट पर होता है। ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बनता है। Magic of using bacteria to make medicine for mankind, किस प्रकार इंसुलिन आर्टिफिशियली क्रिएट की जा रही है जिससे करोड़ों लोग आज जिंदा हैं, अच्छा जीवन जी पा रहे हैं, बड़ी बात। और ये सारा काम बैक्टीरिया कर रहे हैं। फिर हमने सेल फ्यूजन की बात की थी, जिसमें हमने कैंसर से लड़ने के लिए किस प्रकार मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज बनती है उसकी बात की। फिर बायोप्रोसेस टेक्नोलॉजी की बात की। फिर हमने एसबीएनडी और कंप्यूटर एडेड डिजाइन की बात की कि किस प्रकार से फोल्डिंग एट होम जैसे प्रोजेक्ट्स हमें मदद कर रहे हैं प्रोटीन्स की स्टडी करने में, क्योंकि ये हजारों मॉलिक्यूल्स का कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, अरबों कॉम्बिनेशन, तो इसमें दवाई कहां लगाई जाए माइक्रो लेवल पर हम देख सकते हैं सिमुलेशन कर करके कुछ ही हफ्तों में। ये थी पूरी कहानी। तो अब शुरू करते हैं आज की बात, मेडिकल एंड एग्रीकल्चरल बायोटेक। कल मैंने आपको बताया था कि आज हम शुरुआत करेंगे प्यारे दोस्तों मेडिकल, यानी कि जितना भी मेडिकल साइंस से जुड़ी Biotechnology है, और एग्रीकल्चरल यानी कृषि से संबंधित। और ये आज सुबह की अखबार की खबर है, ये भी लेकर आया हूं, बहुत मजा आएगा। तैयार है ना सब, पूरे जोश में हो ना भैया? यस और नो कंफर्म कर दो एक बार। सारे बच्चे पूरी तरह जोश में हैं कि नहीं? अरे भैया जोश में होते तो अभी तक तो लाइक का बटन दबा दिया होता। चलो कोई बात नहीं यार, गो कोरोना गो, प्रसाद ले लो करुणा माता का। Go corona go, no corona no, corona शांत हो, करुणा शांत हो, ये कंपलसरी है बोलना, उसके बिना जाएगी नहीं करुणा माता। बीस हजार केस रोज निकल रहे हैं भैया, मालूम है ना। और अभी कहीं वैक्सीन नहीं है, दवा नहीं है, तो खुद को सुरक्षित रखो। आप सुरक्षित तो मैं सुरक्षित, ध्यान रखना मेरी बात, मजाक नहीं है ये, सीरियस है। मेडिकल Biotechnology का अर्थ होता है प्यारे साथियों, लिविंग सेल्स और अन्य सेल्स के पदार्थों का इस्तेमाल करके मानव जीवन में स्वास्थ्य को बेहतर बनाना। मेडिकल जैव प्रौद्योगिकी का अर्थ है वी यूज लिविंग सेल्स, जीवित कोशिकाएं या जीवित कोशिकाओं के भीतर की वस्तुएं जिनकी मदद से मानव स्वास्थ्य को हम बेहतर बना सकते हैं।
तो पूरा फोकस मेडिकल Biotechnology में आप पर और मुझ पर है। हमारा स्वास्थ्य बेहतर हो, हमारी बीमारियां कंट्रोल में रहें, हम अधिक जिएं, सही ढंग से जिएं, क्योंकि बाबू मोशाय जिंदगी बड़ी होनी चाहिए, लंबी नहीं। क्या बात है, बॉलीवुड को सब पता है, एडवांस में पता था बॉलीवुड को कि मेडिकल Biotechnology आएगी एक दिन। It is used for finding cures and getting rid of and preventing diseases. आप इसकी मदद से पूरे पूरे इलाज खोज लेते हैं, बीमारियों से छुटकारा पा लेते हैं, और इसकी मदद से आप उपजती हुई नई नई आती हुई बीमारियों को भी रोक सकते हैं। विशाल मौर्य जी सब बताएंगे आपको, थोड़ी शांति रखें। वैक्सीन कैसे बनता है, क्या होता है, सब पर बात करेंगे बेटा, एक एक चीज आपको पढ़ाएंगे। अच्छा सवाल है आपका, पूरा आपको बताया जाएगा। पहले दो बिंदु क्लियर हो गए, कोई डाउट नहीं, समझ में आ गया मेडिकल बायोटेक क्या होता है। तीसरे बिंदु पर आते हैं। It involve the study of bacteria, plant cells, animal cells to first understand how do they work. सबसे पहले हमें जीवाणुओं की कोशिकाओं, पौधों की कोशिकाओं, जानवरों की कोशिकाओं को पढ़ना पड़ता है ताकि उनके अंदर की सेल्यूलर प्रोसेसेस को पहले हम समझें, क्योंकि जब तक हम उनकी सेल्यूलर प्रोसेसेस को ही नहीं समझेंगे तो हम उसको इंजीनियर कैसे करेंगे। तो ये लंबा काम है, इसमें कई कई बरस निकल जाते हैं चीजों को स्टडी करने में। ये प्योर साइंस होता है और इस साइंस को बाद में हम टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट करते हैं। तो साइंस और टेक्नोलॉजी का अंतर अब तो सबको पता ही है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर मैंने आपको अभी फिर से इंडिकेट कर दिया, समझ में आया कि नहीं? तो जितने बच्चों को पता है विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर, आप चाहें तो बहुत क्विकली हमें लाइव चैट में बता सकते हैं कि किस प्रकार से साइंस जो होता है टेक्नोलॉजी से भिन्न होता है। आप सभी का स्वागत है, देवेंद्र कुशवाहा जी, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बिल्कुल सत्यम सोनी जी, भारत में बहुत सारी वैक्सीन बनी हैं। रोटोवैक वैक्सीन अभी लेटेस्ट बनी थी कुछ साल पहले, और दुनिया में जिस लागत पर बन रही थी उससे बहुत कम लागत पर भारत में रोटोवायरस की जो वैक्सीन रोटोवैक बनी थी वो भारत में ही बनी थी। भारत बायोटेक नाम की एक कंपनी थी, जहां तक मुझे याद पड़ रहा है कुछ साल पहले पढ़ा था, बनी है। तो हमारे यहाँ ये काफी एडवांस है, ऐसा नहीं है हमारे यहाँ बहुत अच्छा काम हो रहा है। कोरोना वायरस की वैक्सीन अभी दुनिया में नहीं बन पाई, इसका ये मतलब नहीं होता है कि कहीं भी कुछ नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं है। अब आगे देखिएगा दोस्तों, वैक्सीन्स और एंटीबायोटिक्स दो बहुत बड़ी चीजें जिन्होंने इंसान को, एक पूरी आधुनिक सभ्यता को जिंदा रहने का मौका दिया। इस बात को समझिएगा, टीका और एंटीबायोटिक। अब वैक्सीन्स क्या होती हैं मैं सरल भाषा में आपको फिर से बता देता हूं। साढ़े चार सौ मैं बिल्कुल सरल भाषा में समझा रहा हूं जो पहले बताया है, क्योंकि कई बच्चे नए हैं, हो सकता है पहले की क्लासेस नहीं देखी और बाकियों का रिवीजन।
साढ़े चार सौ करोड़ साल पहले पृथ्वी बनी। The earth was made 450 crore year ago, 4.5 billion years ago. साढ़े तीन सौ करोड़ साल पहले आज से, यानी पृथ्वी बनने के 100 करोड़ साल बाद पहले लिविंग फॉर्म्स उपजे। The very first living creatures came about after around 100 crore year after the earth was formed. And for 350 crore years after that, they have evolved and evolved and evolved and evolved and evolved, and we see all these life forms around us. और पिछले तीन सौ, साढ़े तीन सौ करोड़ सालों में जीवन इतना प्रस्फुटित होकर अलग-अलग प्रजातियों में बढ़ गया जो हम चारों तरफ हमारे देखते हैं। हमारे भीतर विद इन अस, ह्यूमन बीइंग्स की बात कर रहा हूं, होमोसेपियंस की बात कर रहा हूं, there is a complete immunity system, एक प्रतिरक्षा प्रणाली है। उसका काम है हमें लड़ने के लिए ताकत देना। आपने War of the Worlds movie देखी है हॉलीवुड की? नहीं देखी तो जरूर देखिए। अब मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। War of the Worlds movie में दूसरी दुनिया के प्राणी हम पे हमला करने आते हैं और वो सब 4 दिन 3 दिन में मारे जाते हैं, क्योंकि उनमें अंदर इम्यूनिटी नहीं थी, क्योंकि वो जहां से आए थे वहां बैक्टीरिया वायरसेस नहीं थे। तो हमारे यहाँ के बैक्टीरिया वायरस तो पागल हो गए, उनको एक ऐसी बॉडी मिल गई, मतलब ऐसे बहुत सारे मिल गए एलियंस जिनके पास इम्यूनिटी नहीं थी, तो तबाह कर दिया उन्होंने। तो 4 दिन में सारे के सारे मर गए। इंसान की गोलियों से नहीं मर रहे थे, बैक्टीरिया और वायरसेस से मर गए। वो होता है इम्यून सिस्टम जो हमें जिंदा रखता है। ये बात समझ में आई आपको? ये हमें जिंदा रखता है। अब उस लाइट में वैक्सीन्स और एंटीबायोटिक्स वगैरह क्या होते हैं वो मैं आपको समझा देता हूं। प्यारे दोस्तों, वैक्सीन का मतलब है कोई ऐसे केमिकल्स जो हमारे शरीर में जब हम स्वस्थ होते हैं डाले जाते हैं, ताकि शरीर, और वो बहुत किसी एक्चुअल वायरस या बैक्टीरिया का एटेन्यूएटेड फॉर्म होते हैं, कमजोर होते हैं, उसमें वायरसेस बैक्टीरिया होते हैं वैक्सीन में, मरे हुए होते हैं या एकदम कमजोर होते हैं, ताकि शरीर के अंदर एंटीबॉडीज बनना शुरू हो जाएं और शरीर को एक नेट प्रैक्टिस मिलती है कि हाँ ये कल को आएगा तो हमें लड़ना है, नहीं तो कल को जब वो पहली बार आएगा तो शरीर को पहली बार लड़ना पड़ेगा। तो वैक्सीन हमें पहले से तैयार करके रखती हैं, टीके हेल्दी लोगों को। एंटीबायोटिक्स जब आप एक बार बीमार पड़ जाते हो और बैक्टीरिया पूरी तरह से फैलने लगते हैं, तब एंटीबायोटिक लिए जाते हैं बैक्टीरिया को मारने के लिए। एंटीबायोटिक केवल बैक्टीरिया पे काम करते हैं, वायरसेस पे काम नहीं करते। ये सारे बिंदु समझ में आ गए कि नहीं? पढ़ लो अच्छे से एक बार। तो एंटीबायोटिक्स में होता यही है कि एंटीबॉडी शरीर में बनती हैं। इस प्रकार से बहुत व्यापक स्तर पर यह Biotechnology का काम चल रहा है। और मॉडर्न सिविलाइजेशन में जब भी हमारे शरीरों में इंफेक्शन होते हैं, संक्रमण, अब जैसे मान लीजिए लोहे से आपका पांव कट गया, अब लोहे से पांव कटा तो आप जाते के साथ टेटनस का इंजेक्शन लगवाओगे, क्योंकि संक्रमण हुआ तो बहुत भयानक होता है, जंग लगे लोहे से कटना, और फिर आप साथ में एंटीबायोटिक लेते हो। ये आज से 100 साल पहले नहीं थी। तो सबसे पहले एंटीबायोटिक किसने बनाई बताइए? तो एंटीबायोटिक आपके शरीर में मौजूद इंफेक्शन को पूरी तरह से रोकने में सक्षम होती है। शरीर को वो मटेरियल मिल जाता है जिससे वो लड़ पाती है। आपको बात समझ में आ गई? और बॉडी की अपनी इनेट इम्यूनिटी तो होती है, मानसी ने बिल्कुल सही बोला, लेकिन ऊपर से सपोर्ट भी लगता है ना। तो ये दो चीजें होती है। मैंने एकदम ही सरल भाषा में समझाया है, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा। यस और नो?
कोई दिक्कत नहीं, कोई बच्चे लेट भी हुए तो आप तो पढ़ाई में ध्यान दो और बाकी सब कुछ आपको उसमें मिलेगा। निबरन साहब बोल रहे हैं सर समझ में नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं, आप मुझे कोई स्पेसिफिक चीज पूछिए ना, मैं आपको उसका जवाब देता हूं आपको। जी हाँ, penicillin, P E N I, spelling ध्यान से लिखिएगा, P E N I C I double L I N, spelling हमेशा कोशिश कीजिएगा कि हमेशा स्पेलिंग्स ठीक लिखें। वो मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर एग्जाम में आपकी स्पेलिंग्स में गलतियां हुई तो एग्जामिनर मार्क काट लेगा। तो कोशिश कीजिएगा जहां तक संभव हो अंग्रेजी की स्पेलिंग या हिंदी की भी हो एकदम सही सही लिखा कीजिए। आजकल बच्चे थोड़ा उसको लाइटली लेते हैं, लेकिन फिर बेटा मार्क्स कट जाते हैं ना, दिक्कत हो जाती है। ओके ओके ओके, चलिए अब आगे चलते हैं। जी हाँ, लेटेंट टीबी वगैरह ये सब चीजें तो हार्मफुल होती है ना। कई बार टीबी की दवाइयां लेते लेते लोग पूरा कोर्स कंप्लीट नहीं करके आधे में छोड़ देते हैं, तो द डिजास्टर है वो बैक्टीरिया सारा antibiotic resistant bacteria multi drug resistant बन जाते हैं, फिर तो उनसे इलाज नहीं हो पाता उनका, बहुत दिक्कत होती है। इसलिए कभी भी कोई आपको दवाई डॉक्टर दे उसका कोर्स पूरा करना, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। चलिए चलिए चलिए, अब ये पूछा गया हमसे, बड़ा एक मासूम सवाल था कि सर ये वैक्सीन बनता कैसे, बताते हैं आपको। प्यारे दोस्तों, वैक्सीन क्या करते हैं, टीके क्या करते हैं, हम बात कर रहे हैं मेडिकल Biotechnology की। सारी दुनिया में आज संघर्ष चल रहा है कि कोरोना वायरस की वैक्सीन बनाओ। मैं आपके लिए आज के फैक्ट्स लाया हूं। ये पिछले एक महीने में कैसा डेवलप हुआ देख लो। कोरोना वायरस वैक्सीन ट्रैकर है बेटा। प्री क्लिनिकल स्टेज में 125 वैक्सीन पहुंच गई हैं, फेज वन में 11 पहुंच गई हैं, फेज टू में 8 पहुंच गई हैं। फैन साइनो बायोलॉजिक जो चीन की सेना को दी गई है, हड़बड़ी में दी गई है, थोड़ी गलती कर दी उन्होंने, इतना जल्दी देना नहीं चाहिए था, पर जो भी है। अब आप बोलेंगे सर ये सब स्टेजेस क्या हैं? ये है pre clinical, phase one, phase two, phase three, approval. ये सब करते करते नॉर्मली एक से दो साल कहां निकल जाते हैं पता ही नहीं चलता है। टीका बनाना मजाक नहीं है, क्योंकि स्वस्थ लोगों को देना है। अगर गलती कर दी तो हजारों लोग मारे जाएंगे या पंगु हो जाएंगे, हैंडीकैप हो जाएंगे अलग-अलग तरह से। ये पहले एक बार पोलियो की वैक्सीन के साथ हो चुका है 1950-60 में, और उसके बाद से दुनिया में मेडिकल वर्ल्ड ने ये सारे स्टैंडर्ड बहुत सख्त कर दिए हैं। इसीलिए कोरोना वायरस की वैक्सीन एकदम से नहीं आने वाली है, उसमें बहुत समय लगेगा। एचआईवी की वैक्सीन 40 साल में नहीं आ पाई है, लेकिन दवाइयां आ गई, दवाइयों से काम हो रहा है। तो वैक्सीन बेसिकली क्या होती है दोस्तों, आपके प्रतिरक्षा प्रणाली को सिखाती है कि अगर आगे कोई जर्म आ गए तो उनसे कैसे लड़ना है। ये उसके कुछ उदाहरण हैं, देख लीजिए एक बार अच्छे से। ये टिटेनस वैक्सीन समझ में आ गया आपको कैसे बनती है। बेसिकली टॉक्सॉइड रहता है उसमें, जो जर्म पैदा करता है उसी से, तो वो आपको बचा लेता है जब वो जर्म शरीर में अगर गड़बड़ करेगा तो। और ड्रग्स बेसिकली बीमार व्यक्ति की बीमारी शरीर के दूसरे हिस्सों में नहीं पहुंचे उसको रोकने के लिए होता है। तो अब आप में से कितने बच्चों ने कोरोना वायरस के लिए अलग-अलग ड्रग्स के नाम सुने? मुझे तीन ड्रग्स के नाम बताओ। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन सुना है, एचसीक्यू, वो कोरोना की दवाई है ही नहीं। फिर आपने रेमडेसिविर सुना है, फेविपिराविर सुना है, ये तीन दवाइयां जिनके नाम आए। बेसिकली क्या है, ये सारे एंटीवायरल्स हैं, तो ये वायरसेस के पाथवेज को ब्लॉक करने में एक्सपर्ट दवाइयां हैं, लेकिन ये कुछ दूसरे वायरसेस के साथ थे। हमेशा मेडिकल साइंस ये कोशिश करता है कि पहले से चली आ रही दवाइयों को ही अगर फिर से पुनर्संयोजित करके, री इंजीनियर करके किसी तरह हम नई बीमारी को टैकल कर लें, उसमें समय और पैसा बहुत बचता है, क्योंकि वो ऑलरेडी पांच पांच दस दस साल की टेस्टिंग प्रोसेस से निकल चुकी दवाइयां हैं, प्रूवन दवाइयां हैं, करोड़ों लोगों के लिए वही दवाइयां हैं, तो क्या वही मॉलिक्यूल हम यूज नहीं कर सकते? दुर्भाग्यवश अभी तक novel corona virus SARS C O V two को पूरी तरह से दबा सके, मार सके, रोक सके, ऐसी एक भी दवाई, एलोपैथिक दवाई या वैक्सीन आज 2 जुलाई 2020 को नहीं है। क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? अब आपका एक बड़ा नेचुरल सवाल हो सकता है कि सर फिर दवाई कब आएगी? उसका जवाब किसी के भी पास नहीं है। डेक्सामेथासोन भी एक दवाई है, बिल्कुल सही बोला आपने। अब डेक्सामेथासोन जैसी दवाइयां जो हैं वो केवल जो एकदम क्रिटिकली इल पेशेंट्स हैं उनके ऊपर लगती है, बाकियों पर लगती ही नहीं है। तो मेरे अगर सिम्टम्स माइल्ड हैं तो मेरे पे डेक्सामेथासोन का असर ही नहीं होगा। हमें तो एक पक्की दवाई हर तरह के आदमी के लिए चाहिए ना। बात समझ में आ गई आपको? वेरी गुड। आई होप आपको समझ में आ रहा है धीरे धीरे ये कॉन्सेप्ट कि आखिर मेडिकल Biotechnology कितनी जटिल चीज है, कितना समय लगता है। और आप ये कोरोना वायरस वैक्सीन ट्रैकर को देखेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा। दुनिया में 125 वैक्सीन बनाने की कोशिश चल रही है, लेकिन अभी तक सफलता मिली नहीं है। I hope this is totally clear. आप राधा कृष्ण जी पूछते हैं पूरा कोर्स कंप्लीट करना है टैबलेट का तो साइड इफेक्ट होगा। हर बीमारी का साइड इफेक्ट होता है, कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ। सवाल सिर्फ यह है कि आपकी बॉडी उसको कैसा ले पाती है बेटा, ठीक है। चलिए प्यारे दोस्तों, मैं आपके साथ सिर्फ एलोपैथिक मेडिसिन की बात कर सकता हूं। होम्योपैथी और एलोपैथी और होम्योपैथी और आयुर्वेद की दवाइयों का किस पे क्या असर हो रहा है मेरे पास उसका कोई ज्ञान नहीं है, मैं उसमें एक्सपर्ट नहीं हूं, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकता। मैं आपको सिर्फ इतना बता सकता हूं, आधुनिक विश्व में कोई भी अगर दावा करता है कि मैंने दवाई बनाई, उसे सबसे पहले randomise control trial double blinded हजारों पेशेंट्स पे करने होंगे, हर तरह के पेशेंट्स पे करने होंगे, और वो पूरा डॉक्यूमेंटेड सबूत देना पड़ेगा कि हमने randomise control trial double blinded, double blinded है पेशेंट को डॉक्टर दोनों को नहीं पता होता दवाई किसको दी किसको नहीं दी, सिर्फ रिसर्चर को पता होता है, और ऐसा हजारों पेशेंट्स पे, और उसका डॉक्यूमेंटेशन होके पता चले इसकी एफिकेसी यह है, सिर्फ उसी को दवाई मानी जाएगी। बाकी तो बातें हैं, कसमें वादे प्यार वफा सब बातें हैं, बातों का क्या, बाकी तो फिर जो है वो है। ड्रग्स और वैक्सीन में डिफरेंस क्या है कमलकांत नायक जी?
अभी पूरी रामायण हुई, रामायण पूरी होगी, नायक जी खड़े हो गए, गुरु जी एक बात बताओ इन दोनों में फर्क क्या है? अरे नायक जी ऐसा दिल मत तोड़ो हमारा, अभी चीख चीख के इतना सिखाया हमने तुमको यार, अब तुम सवाल पूछ रहे हो कि फर्क क्या, दिल टूट गया हमारा। ये एक तरीका है एक नई फ्लू वैक्सीन आने का, किस तरह से ये एक नोजल से इसको इंसर्ट किया जाता है। बेसिकली तरीके बता दें कि डिलीवरी का सिस्टम भी बदल गया समय के साथ। आगे इस पर और बहुत बात करेंगे दोस्तों, अभी थोड़ा मुझे इजाजत दीजिए आगे बढ़ने की। ये आज की खबर है। अब मैं जो कल से आपको पढ़ा रहा हूं, इसके पाथवे को ब्लॉक करना, इसके पाथवे को वैसा रोकना वगैरह। तानिया राज कह रहे हैं कि आप हमारा कमेंट नहीं देखते। गलती हो गई मालिक, गलती हो गई, कंप्लेन मत कर देना, मुझे धक्के मार के निकाल देंगे अनअकैडमी वाले। इसके पहले कमेंट में आपने बहुत सारे कॉफी के कप लगाए थे, आप चाहती है मैं कॉफी का कप देखूं, फिर आपने लिखा आप मेरा कमेंट नहीं देखते। अब मैं पीछे घूम कर देख रहा हूं कि इसने ऐसा कौन सा कमेंट कर दिया, तो अभी मुझे कमेंट नहीं दिखा। माफी चाहते हैं। तानिया राज जिंदाबाद, तानिया राज जिंदाबाद, तानिया राज जिंदाबाद, तीन बार बोल दिया मैंने जिंदाबाद। अब तो माफ कर दो यार, मैं कंप्लेन मत करना है प्लीज, मैं दो छोटे छोटे बच्चे हैं यार, प्लीज ऐसा मत करना। तो प्यारे दोस्तों, अब इस न्यूज को ध्यान से देखेंगे। वैज्ञानिकों ने कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स आइडेंटिफाई किए हैं, ये आज सुबह की खबर है। हाँ, बेसिकली इनका ये कहना है, बहुत ध्यान से समझना, कल से तुमने जो पढ़ा है वो तुमको समझ में आ जाएगा। अच्छे से पढ़ो, अच्छे से समझो। कोवैक्सीन वगैरह पे हम बात करेंगे बेटा, एक बार इसको देखो यार। और पीडीएफ बेटा जिप फॉर्मेट में दी है, पचास बार हमने बोला विकास स स स स स के बाद विकास की प्रोफाइल में विकास एस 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 और आगे भी एस एस है, इसलिए मैंने विकास स स स स स बोला। दोस्तों बेसिकली वैज्ञानिक ये कह रहे हैं कि novel corona virus polymerase protein use करके अपनी कॉपियां बनाता है जीनोम की अंदर, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए की। तो इस पॉलीमरेज रिएक्शन को रोक सकें ऐसे कुछ मॉलिक्यूल्स वैज्ञानिकों ने रिसर्च करके ढूंढ के निकाले हैं, और ऐसे पांच मॉलिक्यूल ऑलरेडी पहले से अप्रूव्ड हैं। तो जिस पॉलीमरेज प्रोटीन से कोरोना वायरस का आरएनए हमारे सेल को आदेश देता है मेरी कॉपी बनाओ, मेरी कॉपी बनाओ, मेरी कॉपी बनाओ, वैज्ञानिकों के पास पांच ऐसे मॉलिक्यूल हैं जो उस पॉलीमरेज रिएक्शन को रोक सकते हैं। तो अब एक दवाई बन सकती है। कब तक बनेगी, कब तक बाजार में आएगी, ये कोई भी नहीं बता सकता है। हो सकता है कल सुबह आ जाए, हो सकता है एक साल लगे। ये वैज्ञानिक सोच होती है। आप कभी भी इसमें सर्टेनिटी के साथ मत चलिए, हमेशा keep your mind open to questions, it is very important बेटा। आप बात समझें। निशिता राजानी ने बहुत बहुत अच्छा सवाल पूछा है जिसका जवाब दिया ही जाना चाहिए कि क्या कोई ह्यूमन बीइंग अपने ऊपर ट्राई करवाएगा वैक्सीन? जी हां, बिल्कुल करवाएगा।
इन्हीं को तो वॉलंटियर्स कहते हैं। देखिए दुनिया में बड़े भले इंसान भी हैं। हम अक्सर दुनिया की एक ओपिनियन बनाते हैं, हम इतने सारे बुरे लोगों से मिलते हैं, अच्छे लोगों से भी मिलते हैं, लेकिन बुरे लोग हमको याद रह जाते हैं और हमको लगता है दुनिया बड़ी बुरी है। लेकिन मैं आपको बता दूं, जब वैज्ञानिक के वैक्सीन्स का ट्रायल करते हैं और वो ह्यूमन वॉलंटियर्स इनवाइट करते हैं, बहुत सारे लोग आगे जाके पार्टिसिपेट करते हैं। They are human volunteers, they participate willingly, sign wine करके कि कुछ हुआ तो मैं जिम्मेदार हूं, लेकिन करो। तो वो विज्ञान की, समाज की सेवा में वो आगे बढ़ के स्वेच्छा से पार्टिसिपेट करते हैं। उसके बिना तो वैक्सीन का ट्रायल कैसे होगा? तो आपको मजा आया ये सुन के? तो दुनिया में ऐसे लोग हैं जो मदद करते हैं, ऐसा नहीं है कि हर व्यक्ति सिर्फ दूसरों से उम्मीद लगा के बैठा हुआ है। I hope आपको पॉइंट समझ में आ गया दोस्तों। यह है पूरी बात। आपको उत्तर क्लियर मिल गया बेटा? Very good, very good, very good, very good. अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। जी हाँ प्रांशु जी, आ, वो आपने एक अलग बहुत ही दुखती रग पे हाथ रख दिया। प्रांशु ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि सर इसको लेके कुछ कंट्रोवर्सीज हैं, वो क्या हैं? क्या होता है दोस्तों, एमएनसीज जो हैं बड़ी बड़ी, उन पे बहुत आरोप लगे और उनमें से कुछ आरोप सही भी हैं। वो लोग क्या करते हैं, जब नई दवाइयां बनती है और उनको सही मात्रा में वॉलंटियर्स टेस्टिंग के लिए नहीं मिलते, तो वो क्या करते हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स को पकड़ते हैं, उनको घूस खिलाते हैं और उनको बोलते हैं कि तुम तो ट्रायल करो सरकार से बिना परमिशन लिए। तो ऐसे भारत में बहुत सारे डॉक्टर्स पकड़े गए हैं, उनके लाइसेंसेस रद्द, बड़े बड़े डॉक्टर्स जो अपने मरीजों पे दवाइयां ट्रायल के बेसिस पे चला रहे थे, जिन दवाइयों की अनुमति नहीं थी, और वैसा करके वो देख रहे थे कि ये दवाइयां सफल भी होती नहीं। So this is called medical clinical trial without approval, पूरी तरह इलीगल है और सरकार अक्सर ऐसे लोगों को धर दबोचती है। तो ये तो एक रैकेट है ही यार। देखो ये बात तो सबको पता है, लेकिन उसका ये मतलब थोड़ी कि दुनिया में सब कुछ एक रैकेट है, वैसा नहीं होता है, वैसा नहीं होता है। I hope that is very very clear. Siddique साहब जोश में आ गए हैं और वो चाय कॉफी बिस्कुट के साथ में हमारा स्वागत कर रहे हैं। अकेले अकेले पी रहे हो तुम चाय, अकेले अकेले खा रहे हो बिस्कुट, खाओ बेटा खाओ, ये बिस्कुट हजम नहीं होगा तुमको, देख लेना, तुमको पता चलेगा, बता रहे हैं बिस्कुट हजम नहीं होगा, कल सुबह देखना तुम। आगे चलते हैं प्यारे दोस्तों, मेडिकल एंड एग्रीकल्चरल Biotechnology में आगे आ गए हैं एग्रीकल्चरल Biotechnology पर। ये किस चीज पे फोकस करता है? इसका पूरा काम है जीएम प्लांट्स बनाना। बहुत बहुत बड़ी नई फील्ड दुनिया में आ गई है और इतनी बड़ी फील्ड आ गई है, जैसा मैंने पहले बताया था, भारत के किसान आंदोलन कर रहे हैं कि हमें आप जीएम फसलें दो, सरकार को बोल रहे हैं, और अगर आप जीएम फसलें नहीं दोगे तो हम नॉर्मल फसलें उगाना ही नहीं चाहते। Can you believe it? सारी बात यह है प्यारे दोस्तों कि बहुत सारे किसान अधिक पैदावार के लिए जेनेटिकली मॉडिफाइड फसलें चाहते हैं। भारत में केवल जीएम कॉटन अलाउड है, बीटी कॉटन, बैसिलस थुरिंजिएंसिस।
जीएम कॉटन क्या होता है? बहुत सीधी सी बात है, हमने आपको रिकॉम्बिनेंट डीएनए के बारे में बताया था, अब तो सबको पता है, कल हमने पढ़ा दिया पूरा इसका। थोड़ा सा आप जीन लो, उसके डीएनए में जीन को फिट कर दो तो एक नया बैक्टीरिया आपका काम करने लगता है। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स वो होते हैं जिनको आनुवांशिक रूप में परिवर्तित कर दिया गया है। अब वो आपका काम करेंगे। जैसे आपने कपास का ऐसा बीज बनाया कि जिसका जो पौधा आता है उसमें एक ऐसा जहर होता है कि जब वो बोलवर्म आके खाता है कपास को, वो जहर उसके अंदर के इंटेस्टाइन और पेट को फाड़ देता है, तो बोलवर्म सारे मर जाते हैं और वो कपास की फसल कई गुना बढ़ जाती है। बीटी कॉटन का मतलब ही है, अंदर एक ऐसा बैक्टीरिया डाल दिया गया बैसिलस थुरिंजिएंसिस, जो मृदा में मिलता है, सॉइल में मिलता है, वो कॉटन में नहीं होता है, लेकिन हमने बीटी लिया, कॉटन लिया, दोनों को जेनेटिकली मिक्स कर दिया और एक बीटी कॉटन बन गया। और उसमें भी बहुत से वेरिएशंस हैं, वैरायटी वगैरह वगैरह। और किसानों की फसलें दो गुना, तीन गुना, चार गुना, पांच गुना हो गई, तो किसान कमाने लगे। किसानों को ये समझ में आ गया कि ये जेनेटिकली मॉडिफाइड चीजें बहुत अच्छी हैं। अच्छी क्योंकि किसान तो केवल एक चीज देख रहा है ना, किसान तो केवल यील्ड देख रहा है, उपज देख रहा है। किसान को यह नहीं पता है कि एक बार जेनेटिकली मॉडिफाइड बीज एनवायरनमेंट में आ गया, वो परमानेंट है। आप एक बात समझ लो, भारत में जहां भी इलीगल बीटी बैंगन उगाया जा रहा है, बीटी ब्रिंजाल, अब वो जीन हमारे एनवायरनमेंट में परमानेंटली आ गई। ये कोई बाहर थोड़ी एक्सट्रैक्ट हो सकती है। आप एक बात समझ लो दोस्तों, एनवायरनमेंट इकोलॉजी के टीचर आपको अलग से पढ़ाई देंगे। पर्यावरण पारिस्थितिकी तंत्र में आप सिर्फ एक चीज एक बार इंसर्ट कर सकते हो, वो एक बार फैल गई, उसको निकालना इंपॉसिबल है। अब वो बाहर थोड़ी आने वाली है, वो तो परमानेंट हो गई है। मतलब भारत में बीटी बैंगन नहीं होते हुए भी सब तरफ बीटी बैंगन आ चुका है। ये बात समझ रहे हैं आप? अब सरकार ने 2010 में मोराटोरियम लगाया। अरे लेकिन भैया प्रैक्टिकली तो उग ही रहा है ना। और बैंगन की फसल भारत की बहुत बड़ी फसल है, बैंगन बहुत बड़े स्तर पर कंज्यूम किया जाता है। हालांकि मुझे बैंगन कभी पसंद नहीं आया, मैंने आपको पहले भी कहा, पता नहीं क्यों मुझे बैंगन अच्छा ही नहीं लगता, लेकिन जिसको देखो उसको बैंगन बड़ा पसंद है, पूरा पूरा बैंगन खा जाते हैं लोग, बैंगन का भुर्ता खा जाते हैं। तो आप में से कितनों को बैंगन का भुर्ता पसंद है, जल्दी से कंफर्म कीजिए। यार हमें कभी पसंद ही नहीं आया, मालूम नहीं क्या प्रॉब्लम है। भिंडी बहुत पसंद है यार हमको, भिंडी के अलग अलग स्वरूप हमको बहुत पसंद है यार। आप में से भिंडी जितनों को पसंद है आप बहुत महान हैं, आप हमारे पक्के दोस्त हैं। और जितनों को बैंगन पसंद है बेड़ा गर्क हो। प्यारे दोस्तों, तो वो थी बीटी बैंगन की कहानी। अब आ जाओ यहां वापस। आई होप आपको मजा आ रहा है इन उदाहरणों से। बीटी ब्रिंजाल, ब्रिंजाल यानी बैंगन, बीटी यानी जीएम फसल है, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल है। समझ में आ गया आपको? चलिए, आपके अच्छे अच्छे पॉइंट्स आ रहे हैं, मैं देख रहा हूं दोस्तों, इसमें कहीं कोई अच्छा क्वेश्चन बीच में दिखेगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। राधा कृष्णन ने पूछा था why are foreign countries using them. Yes, इसमें मैं आपको, क्योंकि ये सवाल बहुत अच्छा है, इसका जवाब दिया जाना चाहिए, मैं बता देता हूं। प्यारे दोस्तों, यूरोपियन यूनियन में genetically modified food crops are not allowed, America में दे आर अलाउड। अब क्या करोगे, ये ट्रांस एटलांटिक ही पूरा विजन अलग है। अमेरिका में genetically modified food is allowed, European Union में बहुत सख्ती है उसके खिलाफ, क्योंकि दोनों की अप्रोच अलग है। बेसिकली ऑब्जेक्शन ये है कि लॉन्ग रन में जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड से क्या नुकसान होगा किसी को पता नहीं है, तो हम अलाउ कैसे करें। आपको मेरी बात समझ में आई? अरुणिमा, क्या पूछा बेटा आपने, क्या पूछा अरुणिमा जी ने? इसके पहले क्या आपका पॉइंट था? I am sorry, आपका कमेंट मुझसे मिस हुआ है तो मैं माफी चाहता हूं, लेकिन चलो आपका नाम हमने ले लिया, अरुणिमा जी, अरुणिमा जी, अरुणिमा जी जिंदाबाद। तो अब थोड़ी आपको कलेजे को ठंडक पड़ गई होगी, शांत रहना। प्यारे दोस्तों, हर किसी का सारा कमेंट पढ़ नहीं पाते, इतने प्यारे प्यारे बच्चे इतना कुछ लिखते हैं, माफी चाहते हैं। पढ़ाना भी है यार, ऐसा नहीं है, नहीं तो अगर सिर्फ आस्क मी एनीथिंग होता तो फिर एक एक चीज हम देख लेते। एनीवे, अब इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए। नहीं Abhishek ji, vaccine are not necessarily in liquid form only, हमने आपको एक स्प्रे भी बताया था अभी। Can we genetically modified human? Absolutely कर सकते हैं। हे जियन को ने चाइना में वही किया था बेटा, अभी फिलहाल वो गिरफ्तार है और चक्की pissing and pissing and pissing कर रहे हैं चाइना में। अब आप देखिएगा, अब इसके उदाहरण कुछ दे दूं, पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप्स। आप ऐसी फसलें बना सकते हैं जिनमें कीड़ों का कोई असर ही नहीं हो, क्योंकि उनको आपने जेनेटिकली पूरी तरह से बदल दिया है। और बीटी कॉटन दरअसल उसी का एक बड़ा अच्छा परिणाम है। बैसिलस थुरिंजिएंसिस जीन जो कि सॉइल में बड़ा नॉर्मली मिलती है। प्लांट एंड एनिमल ब्रीडिंग, हमारे पूर्वजों ने सिलेक्टिव ब्रीडिंग हजारों सालों तक जानवरों की कर करके, मैंने आपको बताया ना किस प्रकार भेड़िए से श्वान प्रजातियां बना दी, कुत्तों की प्रजातियां, सिलेक्टिव ब्रीडिंग ही थी वो। जितने जो डोसाइल निकलते गए उनको हम लेते गए, जो अग्रेसिव थे उनको भगाते गए। तो डोसाइल, डोसाइल यानी शांत स्वभाव के, डोसाइल में से डोसाइल में से डोसाइल में से डोसाइल, तो वो कुत्तों की सारी प्रजातियां डोसाइल होती चली गई और वो पूरी मतलब एक अपने आप में रेस खड़ी हो गई। ये सब हमारे पूर्वजों ने किया बिना Biotechnology समझे। अब हम वही चीज मॉलिक्यूलर लेवल पर ले गए, बस बात खत्म। और आपको जो ट्रेट चाहिए आप ला सकते हैं। तो अब जो कुछ स्टूडेंट ने मुझसे सवाल पूछा था इससे पहले कि मैं बीटी कॉटन समझाऊं कि सर क्या हम जेनेटिकली मॉडिफाइड ह्यूमन बींग्स बना सकते हैं, बहुत भयंकर खतरा आने वाले समय का यह है मेरे प्यारे साथियों कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ह्यूमन बींग्स बनाना पूरी तरह से संभव है। अरे भाई क्यों नहीं संभव है, जब आप ये सब कर रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन वो इलीगल है। लेकिन मैं आपको बता दूं 15, 20, 25, 30 सालों में वो लीगलाइज भी हो जाएगा और अलग-अलग लेबोरेटरीज में जेनेटिकली मॉडिफाइड बेबीज आने लग जाएंगी। और आज से 100 साल 150 साल बाद अगर मानवता तब तक बच गई तो आज से 100 साल 150 साल बाद तो हो सकता है एक मेन्यू कार्ड मिल जाए पेरेंट्स को कि भैया बच्चे में तुमको क्या-क्या गुण चाहिए बता दो, तो वो टिक लगाएंगे, उस हिसाब से रेट कार्ड होगा और उस हिसाब से आपके जीन्स परिवर्तित होकर वैसा बच्चा पैदा हो जाएगा। इसमें भयानक खतरे हैं। The biggest is the danger of the unknown. हमें पता ही नहीं है कि नेचर उससे किस प्रकार रिएक्ट करेगी। अरे भैया ग्लोबलाइजेशन आया तो दुनिया में इंटरकनेक्शन आ गया, लोग यहाँ से फ्लाइट लेके न्यूयॉर्क जाते हैं, दिल्ली से 20 घंटे में न्यूयॉर्क पहुंच जाते हैं, वहां 2 घंटे का काम निपटा के 20 घंटे, इस तरह से हम कनेक्ट हो गए। इस तरह से नोवेल कोरोना वायरस इसी का इंतजार कर रहा था। दुनिया ऐसी कनेक्टेड थी कि एक जगह नोवेल कोरोना वायरस निकला, वो सब तरफ फैलता चला गया। इतना तेजी से, इतना तेजी से, इतना तेजी से कोई फैला ही नहीं आज तक पैथोजन, क्योंकि दुनिया इंटरकनेक्टेड है। तो प्रकृति ने अपने तरह से हमें दंडित कर दिया कि एक तो तुम मेरे जंगल काट रहे हो, तुम बेवजह चमगादड़ों के पास जा रहे हो, तुम चमगादड़ों को मार रहे हो, उनको खा रहे हो, उनसे वायरस सिवेट में गया, उसे इंसान में आया, और ये इंसान सारी दुनिया में घूम रहा है, तो अब भुगतो सजा। प्रकृति का अपना रिदम है, अपनी हार्मनी है। आप ये बोलेंगे कि सर कल को हम जेनेटिकली मॉडिफाइड ह्यूमंस बनाएंगे, बिल्कुल बनाएंगे, मुझे तो दिख रहा है कि बनेंगे, लेकिन उसके जो नकारात्मक प्रभाव हैं, अगर कोई मुझे ये बोलेगा कि सर इसका कोई नकारात्मक प्रभाव कभी होगा ही नहीं, तो वो झूठ बोल रहा है, क्योंकि उसको पता ही नहीं कि क्या क्या होगा, किस किस तरीके से होगा, वो आज कैसे पता चलेगा। फिलहाल बीटी कॉटन पर आ जाइए प्यारे दोस्तों, आइए बीटी कॉटन पर देखते हैं। तो यहां पर अरुणिमा पूछ रहे हैं कि will polymerase defeating medicine will make virus live forever? There is no guarantee Arunima, because unless we know a medicine which does it. अभी तो मॉलिक्यूल्स पता चले, अभी उसको थेरेप्यूटिक एफिकेसी उसकी डिफाइन होने दो। आपको बात समझ में आई? तो ये हमें देखना पड़ेगा, ठीक है। अब कंट्रोल सी कंट्रोल we रोक दो अरुणिमा, थोड़ा कंट्रोल करो अपने कंट्रोल सी कंट्रोल we पर, हाँ नहीं तो। I hope this is clear बेटा, आपको उत्तर मिल गया। चलिए अब आगे चलते हैं प्यारे दोस्तों, बहुत अच्छे अच्छे उत्तर यहां पर आए। एस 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 फन ने बहुत सारे चमगादड़ लगा दिए हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, कृपया चमगादड़ों से नफरत मत कीजिए। चमगादड़ बड़े अच्छे जीव हैं, उन्होंने आपका कुछ नहीं बिगाड़ा है। बैट्स आर मैमल्स, आपको पता है ना, बैट्स बेसिकली उंगलियों के बीच में झिल्लियां हैं, वो पंख तो होते नहीं हैं, स्तनपायी जीव हैं, बहुत प्यारे जीव हैं, उन्होंने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा, वो अपना जी रहे हैं। इंसान जंगलों में घुस रहा है, अब बैट क्या करेगा? बैट्स जो हैं, चमगादड़ जो हैं, उनकी बहुत सारी प्रजातियां हैं। उनकी प्रजाति में एक स्पेशलिटी है, वो बहुत सारे वायरसेस को शरीर में लेके चलते हैं और उनके साथ सिम्बायोसिस है, उनके और वायरसेस के बीच में शांति समझौता हो चुका है करोड़ों सालों में। वायरसेस बोलते हैं भाई हम तुम्हारे शरीर में रहेंगे, तुमको तंग नहीं करेंगे। बैट बोलते हैं ठीक है तुम रह लो, हमको तंग मत करना। और एक बहुत यूनिक इम्यूनिटी सिस्टम बन गया, वायरस मरता नहीं है, रहता उसके अंदर, लेकिन तंग नहीं करता बैट को। ये एक यूनिक चीज है, इसमें बैट की क्या गलती है? तो कभी भी चमगादड़ों से नफरत मत करना, चमगादड़ों की कोई गलती नहीं बेटा। ये एक बड़ी गलत सोच है लोगों में कि बैट्स हमको तकलीफ दे रहे हैं, ऐसा थोड़ी होता है यार, ऐसा थोड़ी होता है। I hope that is very clear. अब आगे चलते हैं दोस्तों, ये है बीटी कॉटन, ध्यान से देखिएगा। बीटी कॉटन में बेसिकली ये बैसिलस थुरिंजिएंसिस है, ये है बीटी, और ये जो पैदा करता है उसको कहते हैं बीटी टॉक्सिन, यानी उसके जहरीला क्रिस्टल। बीटी कॉर्न हो गया, बीटी कॉटन हो गया। तो ये जो क्रिस्टल पैदा कर देता है वो, वो बेसिकली ये कीड़ा है, ये है कीड़ा, दिस इज द बोलवर्म।
इस कीड़े के शरीर में कीड़ा आया, कीड़े ने ये कॉटन का बॉल खाया, ये कपास खाया, तो जैसे ही गया तो ये बीटी का टॉक्सिन उसके पेट में गया और वो पेट को फाड़ के खत्म कर देता है, तो बोलवर्म खत्म हो जाता है। तो ये बोलवर्म जैसी खत्म होता है, उसकी पूरी प्रजाति खत्म होती है, तो इस पूरे कपास के खेत में सारे कीट खत्म हो गए, सारे कीट खत्म हो गए तो आपकी पैदावार कई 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 गुना बढ़ गई। इसके दूसरे नेगेटिव परिणाम भी होते हैं, लेकिन फिलहाल तो हम उपज की ही बात करें। I hope आपको बीटी कॉटन का फंडा पूरी तरह से क्लियर है। क्लियर है तो बोलो यस सर क्लियर है, करके दिखाएंगे। और सेशन को जरा लाइक कर लो भैया, फटाफट शेयर कर लो, प्यारी प्यारी बातें कर लो। यस और no? Very good very good very good. नहीं असद खान जी, इंसानों पर बिल्कुल नहीं चिपकते हैं, वो केवल ड्रैकुला की मूवी में चिपकता हुआ। <laughs> रियल लाइफ में बैट आके नहीं चिपकेगा। बैट को इंसानों में ज्यादा कोई रुचि नहीं है, उसकी अपनी एक अलग बड़ी खूबसूरत सी दुनिया है, उसे तुमसे कोई लेना देना नहीं है। आपको बात समझ में आई मेरी? Very good. जी हाँ बिल्कुल हो सकता है रौनक, वो अपने आप में एक पूरा टॉपिक है बेटा, हम आगे हमारी क्लास में उस टॉपिक को टच बेस करेंगे। आइए एक स्टेप आगे चलते हैं with your permission my dear student. कल एक सवाल हमने पूछा था, कुछ बच्चों ने उत्तर दिया, genetic engineering appraisal committee MOEFCC। Bharat में सारे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म की अनुमति केवल एक बॉडी देती है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी, पर्यावरण मंत्रालय की। याद रख लेना एग्जाम के हिसाब से। ये वो निकाय है जो भारत में पूरी तरह से आनुवांशिक रूप से परिवर्तित पदार्थों की अनुमति देता है, और भारत में केवल बीटी कॉटन लीगल है, सारा जीएम इलीगल है उसके अलावा। और बिंदास चल रहा है, मजे में चल रहा है सब तरफ। बात समझ में आई आपको? ये टॉक्सिन कीड़ों के लिए हार्मफुल होता है, उन्हें मार देता है। समझ में आया? चलिए दोस्तों, अब जब हमने बात की किस प्रकार से इसे बनाया जाएगा, यह आपके सामने है। तो एक फॉरेन डीएनए को लेकर किसी दूसरे में इंसर्ट करके प्लांट को रीजनरेट करना, ये एक प्रोसेस है। ये एक चार्ट सिर्फ इसलिए बताया आपको मैंने कि एक लेबोरेटरी में बेसिकली ये काम कैसे किया जाता है। तो ये ऐसे होता है। इंसेक्ट रेजिस्टेंट कॉटन कैसे बनेगा? ये है बैक्टीरिया बीटी, ध्यान से देख लीजिए, स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूं। ये है बीटी, देख लो बेटा, इसमें एक जीन है जो ऐसा प्रोटीन बनाती है जो कि ये जो बोलवर्म होते हैं, ये बोलवर्म जो हैं, इन बोलवर्म्स के लिए वो टॉक्सिक होते हैं, यानी जहरीले होते हैं। तो हमारा इंटरेस्ट है कि ये जीन को हम हमारे ये कपास के बीच जिसमें ये न्यूक्लियस है उसका, उसमें मिक्स कर दें। ये दोनों को मिक्स कर दिया लैब में। अब ये वाली जीन जीवाणु की कपास के न्यूक्लियस में चली गई, देख लीजिए ध्यान से दिख रहा है ना। और जैसे ही वो उसमें गई, अब ये कपास तो उगा, लेकिन जहां इस कपास को बोलवर्म ने खाया तो ये वाला टॉक्सिन का जीन इसके शरीर में जाके वो टॉक्सिन क्रिस्टल्स पैदा कर देता है, तो कॉटन बोलवर्म मारे जाते हैं।
ये अपने आप में देखा जाए तो इंसान के हाथ में भगवान की ताकत वाला काम हो रहा है। मतलब लिटरली प्रकृति ने जो साढ़े चार सौ करोड़ साल में बनाया है सबको अलग अलग, हम क्या कर रहे हैं, इससे ये उठाया, उससे ये उठाया, इससे ये उठाया और सबको मिक्स करके एक नया क्रीचर बना रहे हैं। इसके क्या परिणाम होंगे ये किसको पता, पचास साल बाद पता चलेगा। अभी तो आगे बढ़ रहे हैं मस्ती में, बिना सोचे हम करते चले जा रहे हैं। अब ये क्या है, बड़ी फंडामेंटल चीजें हैं, मतलब ये है तो अप्राकृतिक ना, है तो अननेचुरल। भाई मैं तो एजुकेशन से टेक्नोलॉजिस्ट ही हूं, मैं तो, हाँ वीरेंद्र जी बिल्कुल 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 आप सही बोल रहे हैं, बीटी ब्रिंजाल को था, अरे मोराटोरियम लगा दिया था जयराम रमेश जी ने, भूल गए क्या? यूपीए की सरकार में जयराम रमेश जी मंत्री थे और बीटी ब्रिंजाल के खिलाफ कितने आंदोलन हुए, तो उन्होंने उस पर मोराटोरियम लगा दिया। तो आज भारत में मोराटोरियम लगा हुआ है, उसके ऊपर अलाउड नहीं है, ध्यान रखिएगा दोस्त। आई होप आपको उत्तर सही मिल गया। तो ये अननेचुरल है और इसका क्या परिणाम होगा, हो सकता है अच्छा हो, हो सकता है कुछ भी बुरा नहीं हो, हो सकता है बहुत बुरा हो। अब ये मैं आज इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि 50-60 साल में जब वैज्ञानिक इसके सारे प्रभाव, दुष्प्रभाव देख चुके होंगे, उसके बाद ही तो कोई कमेंट कर पाएगा ना, एकदम से कोई कैसे कमेंट कर पाएगा। ये है सारी बात, समझ में आ गई दोस्तों आपको? तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये पॉइंट समझ में आ गया। और ये बैसिलस थुरिंजिएंसिस की लाइफ साइकिल, जैसे वो उसके पेट में जाके जो दिक्कत देता है वो मैंने आपको बता दिया, ये कुछ एक्स्ट्रा इनपुट्स हैं। और ये महाराष्ट्र के किसान बोल रहे हैं कि भाई हमें तो अब प्रो जीएम चाहिए, हमें तो ज्यादा से ज्यादा जीएम फसलें चाहिए। अब थोड़ा सा एक स्टेप आगे चलते हैं, मॉडर्न बायोटेक को थोड़ा सा डीपली समझने का प्रयास करते हैं। जितने बच्चों को सेशन में मजा आ रहा है ठोको ताली, सेशन को लाइक करो और बोलो Sandeep Sir जिंदाबाद, मजा आ गया सर Biotechnology में। तो टेक्नोलॉजी पढ़ने में अच्छा टॉपिक है, लोग डर जाते हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी से, डरने की जरूरत नहीं है, आराम से हम हंसते खिलखिलाते इन चीजों को पढ़ लेंगे। और अभी तो लंबा रास्ता तय करना है, bit by bit, piece by piece, session by session, हर चीज कवर होगी, शांति से कवर होगी, मटेरियल मिलेगा। प्लस पोर्टल पे जाएंगे, वहां पर मेरा 50 सेशन का एसएनटी का हाई लेवल कोर्स अलग से रखा हुआ है, आप उसको पूरा पढ़ें। मेरा कोड एस एम सर टेन है, कृपया ये कोड ध्यान रखिएगा दोस्तों। I request all of you to please remember this code S M sir one zero, ये मेरा कोड है प्लस पर, इसे अच्छे से यूज कीजिएगा। बहुत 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 धन्यवाद। मॉडर्न Biotechnology पारंपरिक बायोलॉजिकल प्रोसेसेस से अलग है क्योंकि इसमें हम मॉलिक्यूलर लेवल पर चले गए हैं, ये हमने अभी तक पढ़ लिया। Biotechnology तो हजारों सालों से इस्तेमाल हुई, लेकिन 20वीं सदी में physics, chemistry, engineering, computer application और उसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जब साथ में आई तो फिजिक्स बहुत आगे बढ़ा, केमिस्ट्री बहुत आगे बढ़ी, इंजीनियरिंग बहुत आगे बढ़ी, कंप्यूटर बहुत स्ट्रांग हो गए और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टूल्स आए तो हम एक्चुअली मॉलिक्यूलर लेवल पे जा जाके प्रोटीन फोल्डिंग स्टडी करने लग गए। ये सौ साल पहले कहां संभव था? तो कंप्यूटर्स और आईटी ने बायोलॉजी की स्टडी को पूरी तरह से रेवोल्यूशनाइज करके रख दिया और इसलिए इंसान केवल सौ सालों में इतना तेजी से आगे बढ़ा। राकेश जी ने अच्छा सवाल पूछा है कि क्या हमारे जीडीपी पर इसका कोई असर आएगा? देखिए, प्रौद्योगिकी चीजों को फास्ट करती है, प्रौद्योगिकी जो होती है प्रोडक्टिविटी बढ़ाने का काम करती है, तो उस लिहाज से देखें तो जीडीपी तो बढ़ना ही चाहिए, मतलब जीडीपी घटेगा ये कह पाना तो एकदम से ठीक नहीं ही होगा। हालांकि इतना डायरेक्ट कनेक्शन होता नहीं है बेटा उसमें, बट कभी और समय मिलेगा तो उस पर हम जरूर आपके साथ बात करेंगे। जी हाँ बसंत जी, आपने बिल्कुल सही बोला, जो चीज एक बार लैब से निकल कर आ गई, अब जैसे novel corona virus SARS C O V two की बात करें तो ये तो बैट से आई, अब ये फैल चुकी है पूरे सिस्टम में, अब इंसान को उसके साथ जीना सीखना, हमारे शरीर धीरे धीरे इम्यून हो जाएंगे और वो एक सीजनल बीमारी बन के रह जाएगी in the worst possible case, लेकिन उसमें भी तीन चार साल का समय है। ठीक है जी, I hope that is clear. Pranshu ji, उसमें प्रकृति को नुकसान हुआ या नहीं ये टिप्पणी कर पाना भी मुश्किल है, क्योंकि क्या वाकई प्रकृति में कुत्ते होने चाहिए थे? प्रकृति ने तो बनाए नहीं कुत्ते, प्रकृति ने तो भेड़िए बनाए। वी मेड डॉग्स, समझ में आया? वैसे अगर आपने पाताल लोक सीरीज देखी है तो इस डिस्कशन को यहीं रोकते हैं। If dog loves man he is a good man, if man loves dog he is a good man. <laughs> चलिए अब मुझे इजाजत दीजिए थोड़ा आगे बढ़ने में। मॉडर्न Biotechnology आणविक स्तर पर काम करती है, ध्यान रखना। आप लैब में एक एक एटम, एक एक मॉलिक्यूल को मैनिपुलेट करते हैं, जो आप अदरवाइज मैक्रो लेवल पर खुद तो कर नहीं सकते जानबूझ के। वो तो होता है तो होता है, लेकिन आपको तो पता नहीं होता ना अंदर क्या है। बस ये है सारी बात। I hope this is clear. पृथ्वी पर मौजूद हर जीवित चीज में चार मैक्रो मॉलिक्यूल सेम होते हैं। कौन कौन से चार सेम होते हैं बता दो बेटा, अभी तक हम आपको पांच बार पढ़ा चुके हैं। हर जीवित चीज में पृथ्वी पर चार मैक्रो मॉलिक्यूल कॉमन है। कौन से चार कॉमन है रे बाबा? बता दो बता दो बता दो, चार कौन से कॉमन है? और अब सबसे बड़ी बात समझिए, एटॉमिक लेवल पर, मॉलिक्यूलर लेवल पर इंसान में, जानवरों में, बैक्टीरिया में, पेड़ पौधों में कोई अंतर नहीं है, है तो सब carbon, carbon, hydrogen, nitrogen, phosphorus, oxygen, potassium, sulphur, इनका कॉम्बिनेशन है, बस अलग-अलग ढंग से सब जमे हुए हैं, बाकी क्या है। तो जब विज्ञान लेबोरेटरी में डिश में स्टडी करता है तो उसके लिए सब बराबर हो जाता है। अरे भैया इसीलिए तो ई कोलाई बैक्टीरिया में हमने डाला और इंटरफेरॉन्स बनाए जो हम मरीजों को देके उनको जिंदा रख रहे हैं। अरे भैया इसीलिए बैक्टीरिया में हमने इंसुलिन के जीन डाल के उनसे इंसुलिन बनाया। भाई कोई भी डायबिटिक आदमी ये तो नहीं बोलता ना कि देखिए अब वेज नॉन वेज का इतना डिबेट होता है कि वेज अच्छा है कि नॉन वेज अच्छा है कि नॉन वेज अच्छा है कि वेज अच्छा है। इस एंगल से देखिए मॉलिक्यूलर लेवल पर जब आप डायबिटीज से पीड़ित हैं और आपने डायबिटीज का इंसुलिन का इंजेक्शन लगाया, वो बनाने का काम बैक्टीरिया ने किया है। बैक्टीरिया लिविंग क्रीचर्स, वो मर गए उस चक्कर में बनाते बनाते, तो क्या आप वो लेने से मना करोगे? मतलब सारा लाइफ एक है। मैं आपको एक मॉलिक्यूलर लेवल पे समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि बेसिकली मॉडर्न Biotechnology में क्या होता है। तो फिर सर हम सब में फर्क बेसिकली क्या है? इंसानों में, मछलियों में, पेड़ों में, कीड़ों में, जीवाणुओं में फर्क केवल डीएनए कोडिंग का है। डीएनए ही है जो हमें एक दूसरे से अलग कर देता है, उसके अलावा बाकी सब कुछ सेम है। बहुत खुशी हो रही है देख के lipid, protein, carbohydrate, nucleic acid, RNA, DNA सभी लोगों को याद हो गया है। ये याद रखना इसलिए जरूरी है कि आपके तर्कों में, आपकी बातों में, आपके आंसर्स में थोड़ी गहराई आ जाएगी। इसलिए प्यारे दोस्तों याद रखिएगा, और गीता में भी कहा गया है कि सारा का सारा ये जो लिविंग सिस्टम है ये आपस में जुड़ा हुआ है। Everything is interconnected with everything else. और ये तो आप और हम भी फील करते हैं ना डे टू डे लाइफ में कि सब कुछ एक मशीन की तरह ऐसा लगता है कि यार ये सब कुछ जुड़ा हुआ है, there is something which is connecting all of them. तो वो वन थिंग क्या है? मॉलिक्यूलर लेवल पर लाइफ का फंडामेंटली सेम होना। अब इसका क्या सबूत है? अरे पीछे जाओ साढ़े चार सौ करोड़ साल, एक चट्टान थी खौलती हुई पृथ्वी, उसी में से आप और हम निकल कर आए ना, मतलब मिनरल्स यानी पत्थरों में से निकले हैं हम। हालांकि हम में से कईयों के दिल आज भी पत्थर दिल है। पत्थर के सनम तुझे हमने ये क्या समझा, ये क्या जाना। वो एक्चुअली बॉलीवुड वालों ने साढ़े चार सौ करोड़ साल पहले जो पूरी खौलती हुई मिनरल वाली अर्थ थी उस पे से ये गीत बनाया। अब आप लोगों को पता ही नहीं तो आपको लगता है Bollywood is the waste of time. अरे भैया हम बता रहे हैं, बड़े साइंटिफिक लोग हैं बॉलीवुड में। तो ये है डीएनए की कोडिंग। आई होप आपको यहां तक का पूरा फंडा क्लियर हो गया। तो कोई आपसे पूछे कि भैया फर्क क्या है, तो देख लो, हमारे पूर्वज करते थे सिलेक्शन ब्रीडिंग, हम कर रहे हैं जेनेटिक मैनिपुलेशन। बहुत बड़ा फर्क है। ये होगा प्रयोगशाला के अंदर, ये होगा फील्ड में, ये होगा मैक्रो लेवल पर, ये होगा माइक्रो लेवल पर। इसमें आप एक एक एटम, एक एक मॉलिक्यूल को स्टडी कर लोगे। क्लासिकल में सिलेक्शन बेस्ड ब्रीडिंग में आप एक एक चीज को स्टडी नहीं कर सकते। आपको बात समझ में आई कि नहीं?
यस और no? I hope this is totally clear. अभी तक पूरी तरह से क्लियर हो गया कि नहीं? बड़ी भूल हुई तुझे हमने मोहब्बत का खुदा जाना पत्थर के सनम। अरे ज्यादा रो मत, सब कुछ पत्थर से ही निकला, सब कुछ पत्थर में ही जाएगा, तो थोड़ी ठंड रख और पढ़ाई लिखाई पे ध्यान लगा। तो क्लासिकल वर्सेस मॉडर्न आपको क्लियर हो गया। डेफिनेशंस ऑफ Biotechnology की अगर हम बात करें, इन दो चीजों के साथ आज की क्लास को अब हम कंप्लीट करेंगे प्यारे दोस्तों, अगले टीचर भी वेट कर रहे होंगे। तो मंकी मंकी इसलिए रह गए बिकॉज ऑफ डीएनए कोडिंग। आपका बहुत अच्छा पॉइंट था दोस्त ये। मैं तो आपको पेप्सिको केस बेटा आपने अच्छा पूछा, दो चीजें पूछ ली गई अभी। सर बंदर बंदर क्यों रह गए, वो मैं थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन में पूरा पढ़ाऊंगा। दूसरी बात सर पेप्सिको केस में क्या हुआ था वो हम आगे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स पे हमारे पांच लेक्चर होंगे, उसमें मैं आपको बारीकी से बताऊंगा कि पेप्सिको ने क्यों किया था गुजरात के कुछ, अ, फार्मर्स के ऊपर केस और क्यों पेप्सिको बाद में पीछे हटा, और वो exactly plant variety protection farmer right protection act क्या है वो है बेटा सिलेबस में, आगे उसको कवर करेंगे। फिलहाल थोड़ा यहां ध्यान दीजिएगा, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जैव विविधता पर कन्वेंशन, इसने Biotechnology की परिभाषा क्या दी देख लो भाई। ऑफिशियली परिभाषाएं भी तो मालूम होनी चाहिए ना, और अलग-अलग परिभाषाएं होती हैं तो थोड़ा सा देख लेने में कोई नुकसान नहीं है। अब देखिए इस चीज को, देखिए फ्रॉक्स तो क्या है हाइबरनेशन में चले जाते हैं, आप बहुत अच्छे से जानते ही हैं, और किस प्रकार से फीमेल फ्रॉक्स अंडे देती हैं और किस प्रकार से फर्टिलाइजेशन होता है वो सभी को पता ही है। दोस्तों इस चीज को थोड़ा सा ध्यान पे देखिए, हम यहां बात कर रहे हैं Biotechnology की परिभाषा, CBD, convention on biodiversity. Any tech application that uses biological system, living organisms और derivatives to make और मॉडिफाई प्रोडक्ट्स फॉर स्पेसिफिक यूज। याद रखना टेक्नोलॉजी की परिभाषा पहली क्लास में दी थी तुमको, याद आ गया? प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स। विशिष्ट उपयोग के लिए उत्पाद बनाने या संशोधित करने की कोई भी तकनीकी अनुप्रयोग जो जैविक प्रणालियों, जीवों या व्युत्पन्न जीवों का उपयोग करेगा, यह है Biotechnology की परिभाषा। बिल्कुल सही बोला रौनक, इंसान के लालच की कोई सीमा नहीं है। तो ये तो एक गाड़ी है, चलती चली जा रही है। एनकेएस इन्फो बोल रहे हैं सी यू टुमारो एट थ्री। अरे इतनी जल्दी क्या बेटा, अभी हैं हम थोड़ी देर यार, इतनी जल्दी क्यों हमको भगा रहे हो? अभी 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 थोड़ा समय है, थोड़ा समय है, इतनी जल्दी मत बचाओ। ओके, प्रांशु जी बोलते हैं सब लोगों में 99% से ज्यादा डीएनए सेम है, तो हम सब इतने बटे हुए क्यों हैं? यही तो है सबसे बड़ा सवाल कि इंसान बट कैसे गया और यहां पर इतना एग्रेशन कहां से आ गया। होमोसेपियंस आर वेरी एग्रेसिव। जिस दिन हमने अपने एग्रेशन पे कंट्रोल करना सीख लिया, दुनिया में सब तरफ प्यार मोहब्बत का आलम होगा। लेकिन आज वो नहीं है, क्योंकि हम अपने एग्रेशन पे कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे हैं, और इतना ज्यादा कि हम हमारी स्पीसीज को ही कहीं बर्बाद न कर दें भैया।
कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन सीएसी ने Cartagena protocol on biosafety section से मॉडर्न Biotechnology को बोला कि ये इन चीजों का एप्लीकेशन होता है। आधुनिक जैव प्रौद्योगिकी इस रूप में परिभाषित की। In vitro nucleic acid techniques, दोस्तों याद रखना इन विट्रो का मतलब है लेबोरेटरी में डिश में, तो ये लेबोरेटरी का टेबल है और ये डिश है और इस डिश के अंदर एक्सपेरिमेंट हो रहा है। इन विट्रो यानी उस लेबोरेटरी डिश के अंदर nucleic acid technique RNA DNA, जिसमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए होगा और direct injection of nucleic acid into cells और ऑर्गेनेल्स। बिल्कुल ये का ये हमने आपको कल रिकॉम्बिनेंट डीएनए में पढ़ा दिया था, तो ये परिभाषा है उसकी। और दूसरा है फ्यूजन ऑफ सेल्स, ये भी आपको बता दिया था, बियॉन्ड द टैक्सोनॉमिक फैमिली, मतलब एक दूसरी ऑर्गेनिक फैमिली में उसको फ्यूज कर दिया। तो ये तीन परिभाषाएं हैं, इन्हें अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आज आपको पीडीएफ मिल जाएगा शाम को दोस्तों। और मॉडर्न Biotechnology में हम क्या-क्या करते हैं ये अब हम कल उठाएंगे, बारीकी से इन चीजों को देखेंगे, कौन-कौन सी नई टेक्नोलॉजीज आ गई हैं, और ये जो चार चीजें हैं microbio, genetics, theory of evolution, eugenics, ये भी हम आपको कल बारीकी से पढ़ाएंगे, इंक्लूडिंग ग्रेगरी मेंडल के कुछ नियम, थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन का फर्स्ट लेवल का सिद्धांत, हालांकि इस पे मेरा पूरा लेक्चर एक बाद में आएगा, यूजेनिक्स, एंटीबायोटिक्स का अराइवल, टेट्रासाइक्लिन्स ने क्या कमाल किया, लुई पाश्चर ने एग्जैक्टली क्या किया, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग और पेनिसिलिन, ये सब हमारा कल का एजेंडा होगा। कैसी लगी आपको क्लास? सबसे पहले तो ये कंफर्म करो कि भैया क्लास में मजा आया कि नहीं। ठोको ताली, बोलो Sandeep Sir जिंदाबाद, सेशन को लाइक करो। दोस्तों अभी के अभी अनअकैडमी प्लस पोर्टल पर मेरी प्रोफाइल पर जाकर दोनों स्पेशल क्लासेस संडे को सुबह साढ़े आठ और साढ़े ग्यारह की एनरोल कर लो भैया। कितनों ने कर लिया? जिन्होंने नहीं किया बाकी के बच्चे तुरंत करें। और ये चार घंटे संडे को आपके मेरे हुए, बहुत मजा आएगा। सेशंस फ्री हैं, एनरोल करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और जब आप आएंगे तो मैं आपको मेरे इन कोर्सेज की और जानकारी दूंगा। जुलाई में नेक्स्ट सैटरडे से मेरा इंडियन इकोनॉमी एडवांस शुरू हो जाएगा। अभी मेरा बेसिक कोर्स पूरा हो चुका, बहुत ही सक्सेसफुल रहा। आप ये कोर्स प्लस पे देख सकते हैं, वहां अवेलेबल है मेरी प्रोफाइल में। और ये चालू हो रहा है, बहुत मजा आएगा। पच्चीस सेशन देखो, आपको आनंद परमानंद है भैया पूरा। तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का, हमारे साथ जुड़े। और मेरा कोड एस एम सर टेन है, ये कोड बिल्कुल भूलिएगा मत। The benefits you will get on plus will be absolutely superlative. कल मिलेंगे इकोनॉमिक क्रैकर्स के लिए तीन बजे, जरूर समय पर आ जाइएगा। मेरी तरफ से अब इतना ही प्यारे दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद।